इलेक्ट्रॉनिक्स repairing करने के लिए हमें अलग अलग टाइप का पेस्ट और soldering iron की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि पर्सनली मैं किस किस टाइप का पेस्ट को इस्तेमाल करता हूं repairing करने के दौरान, क्योंकि हमारे पास एक ही टाइप का नहीं है, बहुत सारे अलग अलग टाइप का डिवाइसेस आते हैं और बहुत सारे अलग अलग कंपोनेंट्स और मटेरियल्स लगे होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स पीसीबी के अंदर। इसीलिए जो मैं पर्सनली जिस जिस टाइप का पेस्ट को कहाँ पे कब किस सिचुएशन में इस्तेमाल करता हूँ सारे जानकारी आपको दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि हमें कब कौन सा पेस्ट को इस्तेमाल करना चाहिए। तो वाकई में आप इस टेक्नोलॉजी और इस प्रोसेस के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो इस वीडियो का नीचे जो रेड बटन दिख रहा है उसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा। देखिए, जो लोग हमारे वीडियोस को या हमारे repairing वीडियोस को आगे आने वालों दिनों में देख कर आए हैं उन लोगों को पता होगा कि सबसे ज़्यादा मैं जो पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ ये वाला पेस्ट, जो कि एमटेक का R M A two two three, और ये मार्केट में आपको बहुत ही सस्ते में मिल जाएंगे। आपको बीस, पच्चीस या तीस रुपीज़ में ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएंगे। ऑनलाइन मार्केट के अंदर आपको चालीस पैंतालीस रुपीज़ के अंदर ये वाला पेस्ट मिल जाएंगे। जब भी कोई भी हमें S M D I C निकालना है तब भी मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ, या कोई भी S M D I C को लगाना है तब भी मैं इसी को ही इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर जाता है। और मुझे जितने भी पेस्ट मैं इस्तेमाल करता हूँ इसमें से रखा हुआ है, देखिए सारे के सारे मैं इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन जो मैक्सिमम 90% टाइम में इसको इस्तेमाल करता हूँ। और मेरे पास बहुत सारे रखा हुआ है इसी पेस्ट को मेरे खुद का पर्सनल यूज़ के लिए भी और सेल करने के लिए भी। और मैं इसको किस लिए इस्तेमाल करता हूँ मैं आप लोगों को तीन चीज़ें बता देता हूँ। देखिए, जब भी मैं कोई भी पीसीबी के ऊपर काम करने जाता हूँ तो इसके ज़रिए पेस्ट को निकालने में बहुत ही आसानी हो जाती है। जैसे मैं यहाँ से थोड़ा सा प्रेस करूँगा कोई भी किसी भी चीज़ को लेकर, तो ये इसका जो नोजल है, नोजल के अंदर से हमारा ये पेस्ट बहुत ही अच्छे तरीके से निकल आएंगे और हमने छोटे से छोटे जगह पे भी बहुत ही आसानी से इस पेस्ट को दे पाएंगे। ये तो हुआ पहला बेनिफिट। दूसरा बेनिफिट ये हुआ कि जब भी हम लोग कोई भी S M D I C को निकलता हूँ, S M D I C को निकालने समय जब भी मैं इस पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ तो उस जगह को जो है वो जलाता नहीं है। यानी कि जब हम लोग इस टाइप का पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ तो S M D I C निकालने के समय क्या होता है कि आसपास का कंपोनेंट्स भी निकाल के भाग जाती है, उसके साथ साथ बहुत बार जल भी जाती है, इसलिए मैं इसको इस्तेमाल नहीं करता हूँ। और एक चीज़ होती है, जब भी मैं इस टाइप का पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ तो जो ट्रैक्स होते हैं और जब ज़्यादा जगह को लेकर ट्रैक्स हो जाती है वो फूल जाती है, तो इसलिए मैं इसको इस्तेमाल नहीं करता हूँ, इसी वाले पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ। यह दूसरा बेनिफिट हुआ। तीसरा बेनिफिट यह हुआ कि जब भी इस पेस्ट के ज़रिए मैं काम करता हूँ और काम करने के बाद जो लिक्विड को या जो पेस्ट लगे होते हैं उसको रिमूव करने के या क्लीन करने की बारी आते हैं तो इससे अच्छा कोई भी चीज़ क्लीन नहीं होता है। हालांकि हमारे पास बहुत सारे अलग-अलग लिक्विड है, पीसीबी क्लीनर है, तो हम लोग सभी चीज़ का सभी टाइप का लिक्विड को इस्तेमाल कर चुका हूँ। जब भी कोई भी हम लोग लिक्विड के ज़रिए इस टाइप का पेस्ट को इस्तेमाल करके मतलब इसको रिमूव करने के लिए इस्तेमाल करता हूँ, बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाती है, हमें कोई भी पेस्ट वगैरह देखने को नहीं मिलता है पीसीबी के ऊपर। तो इसीलिए मैं इसको इस तीन कारण के वजह से मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ।
उसके बाद ये वाला पेस्ट मैं तब भी इस्तेमाल करता हूँ जब कोई भी बड़े बड़े आईसी का जो लेग्स होता है उस लेग्स को सोल्डर या डिसोल्डर करने के लिए मैं इस पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि इस पेस्ट के अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है और ये पेस्ट काम भी बहुत बेहतरीन तरीके से करता है। लेकिन इसके अंदर जो गम टाइप का कोई मटेरियल इसके अंदर दिया हुआ है जिसके वजह से मुझे बहुत अच्छा नहीं लगता है, क्लीन भी अच्छे से नहीं होता है, लेकिन काम बहुत ही बढ़िया तरीके से करता है। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दिखाना चाहूँगा लाइव। मान लीजिए हमारे पास ये जो आईसी है और इस आईसी को हमने रिप्लेसमेंट करा हूँ और रिप्लेसमेंट करने के बाद हमें इसको डिसोल्डर या सोल्डर करना है इसका लेग्स को। उस समय सिर्फ और सिर्फ हम लेग के ऊपर ये पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ इसको सोल्डर या डिसोल्डर करने के लिए, क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करता है, इससे भी अच्छा काम करता है ये वाला जब कोई भी आईसी का लेग्स को जोड़ना है या सोल्डर करना है तब। और उसके अलावा मैं कहीं पे भी इसको इस्तेमाल नहीं करता हूँ क्योंकि ये अच्छा है और क्योंकि इसका जो प्राइस है बहुत ही ज़्यादा है और उस ज़्यादा प्राइस के हिसाब से इसका काम मुझे उतना खास नहीं लगा है, सिर्फ एक काम के लिए इसको मैं इस्तेमाल करता हूँ। उसके बाद हमारे पास तीसरा ये जो पेस्ट आती है, ये पेस्ट मैं बहुत दिन से मेरे पास पड़ा हुआ है। मैं इस पेस्ट को तब भी इस्तेमाल करता हूँ जब भी कोई होम थिएटर्स या कोई भी छोटा मोटा साउंड सिस्टम हुआ, कोई एलईडी लाइट हुआ, एलईडी बल्ब हुआ, उस समय मैं इस पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ। क्योंकि ये पेस्ट अगर आप किसी भी एसएमडी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट के अंदर इस्तेमाल करोगे तो आपका पीसीबी का कलर भी बिगड़ जाएगा और आपका काम भी बिगड़ जाएगा। क्योंकि मैं जब भी इस पेस्ट को इस्तेमाल करते हुए कोई भी एसएमडी आईसी को खोलने जाता हूँ तो वो आईसी क्या होता है, आसपास का जो ट्रैक होता है वो फूल जाती है या उसको मतलब ख़राब कर देती है एक्चुअली सर्किट को। इसलिए मैं इसको सिर्फ और सिर्फ उसी जगह पे इस्तेमाल करता हूँ जहाँ पे बहुत ही कम कीमत का डिवाइस हो या कोई होम थिएटर छोटे मोटे चीज़ हुआ तो उसके जगह पे मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ। मेरे चार साल के करियर के अंदर या पाँच साल के जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स repairing का करियर है तो मैंने एक भी मतलब ख़त्म करना नहीं पाया, लेकिन ये वाला पेस्ट लगभग मैंने बहुत सारे ख़त्म कर चुका हूँ और अभी भी ये हमारे पास ख़त्म होने जा रहा है, अब थोड़ा सा बच रहा है तो ये भी ख़त्म हो जाएगा एक दो दिन के अंदर। तो इसका भी बेनिफिट्स आपको मिल जाएंगे। मैं बेनिफिट्स के लिए मैं नहीं बोलता हूँ, ये सिर्फ छोटा मोटा काम के लिए इस्तेमाल करता हूँ। उसके बाद हमारे पास है यहाँ पे रीजन पेस्ट, इसको रीजन पेस्ट बोल सकते हो दोस्तों। जब भी हमारे को कोई भी वायर के अंदर सोल्डर करना है, बहुत बार ऐसा भी होता है कि कोई भी वायर को हम सोल्डर करने जाता हूँ तो सोल्डर करने से पहले यहाँ पे देखिए हमें थोड़ा सा सोल्डर करना होता है। तो जब हम इस पेस्ट को लगाने जाऊंगा तो ये बहुत ही अच्छे से नहीं लगता है, इसको भी निकालने जाऊँ तो वो भी बहुत ही अच्छे से नहीं होता है। तो उस समय हम लोग क्या करता हूँ कि सिंपली हम लोग एक ही काम करता हूँ, ये जो वायर है इस वायर को इसके अंदर डालता हूँ और डालने के बाद थोड़ा सा जो सोल्डर वायर लेता हूँ soldering iron के अंदर और उसके बाद हम इस तरीके से थोड़ा सा टच करता हूँ तो हमारा ये वायर के अंदर ये लग जाती है, कोई भी हमें घिसने के या कोई भी मतलब इसको साइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ता, इसीलिए मैं इस रेजन पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ। और उसके बाद अगर कहीं पे भी हमें कोई भी चीज़ क्लीन करना है या ज़्यादा पेस्ट लग गया है, उस समय हम लोग इसको इस्तेमाल करता हूँ, यानी कि ज़्यादा पेस्ट को रिमूव करने के लिए छोटा मोटे जगह पे, तो ये भी काफ़ी अच्छे काम में आते हैं। उसके बाद लास्ट में हमारे पास मैकेनिक का आईसी रिमूवेबल लिक्विड आया है। हालांकि मैं इसको इस्तेमाल नहीं करता हूँ, सिर्फ मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ जब कोई भी आईसी पेस्टेड है, जो एसएमडी जो नीचे साइड का पेस्टेड आईसी होते हैं, चारों साइड में गम लगे होते हैं, उस गम को छुड़ाने के लिए मैं इस आईसी रिमूविंग लिक्विड को इस्तेमाल करता हूँ और बहुत ही कम इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ये भी काफ़ी कम अच्छे से करता है, बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करता है। और मैं आपको एग्जाम्पल दिखाना चाहूँगा इस लिक्विड का भी कि आप कहाँ पे इस लिक्विड को इस्तेमाल कर सकते हो। हमारे पास काफ़ी सारे यहाँ पे पुराना बोर्ड रखा हुआ है, आगे आने वाले दिनों में आपको इसके ऊपर प्रैक्टिकल वीडियो आपको दिखाऊंगा, इसलिए मैं इस सारे चीज़ को अपने पास इकट्ठा करके रखा हूँ ताकि आप लोगों को सारे चीज़ बहुत ही अच्छे तरीके से सीखने को मिले और जानने के मिले। देखिए हमारे पास ये एल जी टी वी का मदरबोर्ड है और मदरबोर्ड के अंदर यहाँ पे जो आईसी लगे हुए हैं ये पेस्टेड आईसी है, यानी कि इसको निकालने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करने पड़ेंगे। तो हम लोग इस आईसी को निकालने के लिए सिंपली क्या करता हूँ कि ये जो मैकेनिक का लिक्विड है आपको दूसरे कंपनी का मिल जाएंगे, जैसे कि रिलीफ का भी मिल जाएंगे, मैकेनिक का भी मिल जाएंगे। तो मैंने मैकेनिक का लिया हूँ क्योंकि हमारे यहाँ पे मैकेनिक का ही मिल रहा था। आपको क्या करना है, आपको दो तीन बूंदे इस लिक्विड को इस आईसी के चारों साइड, एक साइड मतलब एक एक बूंद करके चारों साइड आपको दे देना है। उसके बाद आपको थोड़ा सा हीट करना है और हीट करने के बाद ये बहुत ही आसानी से आईसी निकल आती है। मैं सिर्फ और सिर्फ इसी काम को करने के लिए इस आईसी को इस्तेमाल करता हूँ। मैं इसे आईसी के नहीं दोस्तों, बहुत सारे आईसी ऐसा भी होता है कि आईसी लगाने के बाद चारों साइड में गम लगे होते हैं, मोबाइल फ़ोन के अंदर ज़्यादा होती है, LCD LED TV के अंदर कमी होते हैं। तो इस टाइप का आईसी निकालने के लिए भी मैं इसको इस्तेमाल ज़्यादातर नहीं करता हूँ। जब मैं दिखता हूँ कि ये आईसी बाहर नहीं निकल रहा है तब मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ, नहीं तो ये वाला जो पेस्ट है मैं इस वाले को भी इस्तेमाल करता हूँ और ये वाले को इस्तेमाल करता हूँ इस टाइप का आईसी को बाहर निकालने के लिए, क्योंकि ये अंदर से पेस्टेड होता है, जो कि आप बॉल आईसी भी बोल सकते हैं इसको, क्योंकि इसका जो लेग्स होते हैं दोस्तों ये, ये मदरबोर्ड के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड रहता है। बॉल आईसी यानी कि बॉल करना पड़ता है। तो इसके ऊपर प्रैक्टिकल वीडियो आने वाला है दोस्तों, क्योंकि हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे ई एम सी जो आईसी होते हैं, इस ई एम एम आई सी को कैसे रीड राइट किया जाता है वो सारे प्रैक्टिकल वीडियो आने वाला है। बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस जो कि आपको किसी दूसरे चैनल को देखने को नहीं मिलेंगे। इसीलिए आज की इस वीडियो में आपको बता दिया कि मैं पर्सनली किस किस टाइप का पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ repairing करने के दौरान। तो ये बेसिकली यहाँ पे चार पांच टाइप का हमारे पास ये पेस्ट है दोस्तों, बस इसी को ही मैं इस्तेमाल करता हूँ। लास्ट में और एक आपको बोनस बता देता हूँ, ये जो मैकेनिक का ये पीपीडी पेस्ट है, ये पीपीडी पेस्ट मैं तभी इस्तेमाल करता हूँ जब भी हमें कोई आईसी को बॉलिंग करना है, रीबॉलिंग करना है, तो उस समय मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप इस पीपीडी वाला मैकेनिक को ना खरीदे, क्योंकि ये जो पेस्ट है ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, मेरे पास और एक है जो कि मैंने बहुत दिन पहले ख़रीदा था और ख़रीदने के बाद यहाँ पे देखिए ये इतना हार्ड हो चुका है, ये काम करने का लायक भी नहीं है। तो इसीलिए मैं इसको मैं आप लोगों को रिकमेंड नहीं करता हूँ। मार्केट में और एक इस टाइप का पीपीडी पेस्ट मिल जाती है, वो पीपीडी पेस्ट मैंने ऑर्डर कर दिया हूँ, लेकिन अभी तक हमारे पास आया नहीं है। जैसे ही आएंगे मैं आपको उसके ऊपर भी वीडियो बना के आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगा कि ये जो हमारा पीपीडी पेस्ट है इससे कितना ज़्यादा अच्छा वो वाला हमारा लिक्विड वाला पीपीडी पेस्ट है, मैं आपको बताऊँगा। और उसको मैंने क्यों ऑर्डर किया हूँ, तीन रीज़न आपको बताऊँगा। तो इसीलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। और अगर आप आगे आने वाले दिनों में एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में ज़्यादा प्रैक्टिकल वीडियो देखना चाहते हो तो वो भी आपको बहुत ही काम पे आएंगे। जो E M M C I C read write कैसे किया जाता है, अगर आपके पास R T eight zero nine F या एच प्रोग्रामर नहीं है तो आप कैसे उसको बहुत ही आसानी से छोटे मोटे प्रोग्राम बना के, प्रोग्रामर बना के आप उसको रीड राइट कर सकते हो। सारे जानकारी आगे आने वाले दिनों में आपको देखते हैं और मिलेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको इन सारे चीज़ को या इन सारे पेस्ट को परचेस करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां पे जाके परचेस कर सकते हो। और अगर आपको परचेस नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको देखना है, तो इस वीडियो के ऊपर आप व्यू प्रोडक्ट करके एक ऑप्शन मिल जाएंगे, उसके ऊपर क्लिक करिए। उसके बाद आपको सारे जानकारी मिल जाएंगे इन सारे पेस्ट के बारे में। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए wish you all the best.